हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज नाइन चैप्टर की सेकंड थर्ड क्लास है। इसके बाद हम लोग फिर आज इसमें काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और काफी सारे नए नए टाइप के क्वेश्चंस हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। जहां तक मुझे याद है, याद है, याद है कि मैंने आप लोगों को क्वेश्चन नंबर सेवन भी करा दिया था, हम्म, एट भी करा दिया था, है ना, हम्म, पेडिस्टल तक करा दिया था मैंने, ठीक है। नाइन से शुरू कर रहा हूं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन से। The angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower is thirty degree and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is sixty degree. If the tower is fifty metre high, find the height of building. लो जी, पहले क्वेश्चन को समझो ध्यान से। कह रहा है एक टावर है और एक बिल्डिंग है। अब हमें पता कैसे चलेगा कि कौन छोटा है कौन बड़ा है? तो भाई पता करने का तरीका यह है कि जब बिल्डिंग से टावर की तरफ देख रहे हैं तो एंगल बन रहा है बड़ा, और जब टावर से, टावर के बॉटम पॉइंट से बिल्डिंग की तरफ देख रहे हैं तो एंगल बन रहा है छोटा। तो भाई इसका मतलब क्या हुआ कि अगर, अगर छोटा एंगल बन रहा है तो सामने वाली चीज भी छोटी होगी, और भाई सामने अगर यहां से एंगल बड़ा बन रहा है तो सामने वाली चीज भी बड़ी होगी। क्यों? क्योंकि अगर चीज बड़ी है तो सर ज्यादा ऊपर उठाना पड़ेगा ऊपर देखने के लिए, चीज छोटी है तो कम सर उठाना पड़ेगा। तो बस वही है। तो भाई मुझे साफ पता चल गया बिल्डिंग है छोटी, टावर है बड़ा, क्योंकि जब टावर के बॉटम पॉइंट से, पाद बिंदु से भाई हम जब बिल्डिंग के टॉप पॉइंट को, शीर्ष को देखते हैं तो थर्टी डिग्री का एंगल बन रहा है, जबकि बिल्डिंग के पाद बिंदु से, बॉटम पॉइंट से भाई टावर का टॉप पॉइंट शीर्ष बिंदु देख रहे हैं तो साठ डिग्री बन रहा है। तो बड़े एंगल के सामने बड़ा होगा, छोटे एंगल के सामने ऑलवेज छोटा होगा। और कह रहे हैं कि टावर जो है वो फिफ्टी मीटर ऊंचा है भाई, तो what is the height of building? Let कर लिया एच मीटर, दोनों के बीच का डिस्टेंस एक्स मीटर, नाम दे देंगे ए बी सी डी, खत्म कहानी। Let the height of tower, sorry tower नहीं बिल्डिंग, कितना हो गया एच मीटर। माना भवन की ऊंचाई H metre and the भवन की ऊंचाई and the distance between and the distance between क्या भाई, and the distance between tower and tower and building, तो कितना है भाई एक्स मीटर, तथा भवन और मीनार, मीनार के बीच की दूरी नाउ। तो भाई इन ट्रायंगल आ जाओ किसमें, पहले आ जाओ छोटे वाले में ए बी सी में, तो 30 डिग्री सामने वाला परपेंडिकुलर ये बेस, तो क्या लगेगा tan 30, perpendicular A B, base B C, tan 30 one by root three, A B H B C X, X root three H, ये बन गया भाई। ठीक, अगला अब आएँगे ट्रायंगल किसमें, बी सी डी में, बी सी डी में आ जाओ, बी सी डी में तो भाई 60 डिग्री सामने वाला परपेंडिकुलर और ये बेस, ठीक है। तो भाई tan 60, tan 60 परपेंडिकुलर क्या है डी सी, बेस क्या है B C, tan 60 root three, D C 50, B C X, ठीक है भाई डी सी कितना है 50, ये कितना एक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे भाई, इसको उठा के उधर ले जाओ, रूट थ्री एक्स बराबर 50, ठीक है। अब देखो भाई एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है रूट थ्री एच, एक्स की वैल्यू कितनी है रूट थ्री एच फिफ्टी, तो ये हो जाएगा थ्री एच बराबर fifty H, fifty upon root three metre. कोई दिक्कत, कोई परेशानी, इस तरीके से करेंगे, ठीक है जी, ठीक है। अब देखो नाउ अब क्या होता है, हाइट ही तो निकालनी थी, बस हो गया खत्म, कीजिए, हाइट निकालनी थी, नोट करो इसको। इसके क्वेश्चन नंबर 10 कराता हूं, क्वेश्चन नंबर 10 नोट हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 देखो कितना अच्छा है, बहुत मतलब प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा। ये एक 80 मीटर चौड़ी रोड है, 80 मीटर चौड़ी रोड है, और इस पे दो पोल हैं, रोड के इस तरफ एक पोल है, रोड के दूसरी तरफ दोनों पोल है, और दोनों की हाइट सेम है। मतलब अगर इसकी एच मीटर है तो इसकी हाइट भी एच मीटर है। अब कह रहा रोड के किसी एक पॉइंट पे, अब जरूरी नहीं है बीच में कहीं पे भी पॉइंट है, अब जरूरी नहीं है कि बिल्कुल बीचों बीच, कहीं पे भी एक पॉइंट है, ठीक है। जब यहां से इसके टॉप को देखते हैं तो 60 डिग्री का एंगल बनाता है, जबकि यहीं से दूसरे का टॉप देखते हैं तो 30 डिग्री का एंगल बनाता है, ठीक है। तो बताइए कि भाई अब आपसे पूछा गया है कि बताइए कि ये पॉइंट पी पॉइंट पहले खंबे से कितनी दूर है, दूसरे खंबे से कितनी दूर है, और खंभों की ऊंचाई कितनी है, ये सब पूछा है आपसे, ठीक है। तो नाम दे देते P Q R S T, इस तरीके से। अब मुझे ये बताओ, अगर भाई ये पूरा 80 मीटर का है, सीधी सी बात है, अगर आपके पास 80 रुपए है, 80 रुपीज है, आपने भाई 80 रुपीज में से 30 रुपीज खर्च कर दिए, बचे कितने, 50 रुपीज, 50 रुपए। तो भाई इसी तरीके से अगर भाई ये P पॉइंट Q से x मीटर की दूरी पर है तो भाई बच कितना गया, टोटल 80 है तो बचेगा 80 माइनस एक्स मीटर। क्या कोई दिक्कत किसी बच्चे को, समझ में आ गया सभी को? बस बात खत्म। तो यहाँ पे let the height of poles h metre, खंभों की ऊंचाई h metre, and the and the distance between and the distance between point on road and poles, ठीक है, तथा खंभों और और रोड पर स्थित बिंदु बिंदु की दूरी। तो दो दूरी है बच्चों, एक तो x मीटर है और एक 80 माइनस एक्स मीटर है, ठीक है, दो दूरी है। नाउ अब क्या करेंगे, नाउ इन ट्रायंगल, पहले छोटे वाले में चलते हैं पी क्यू आर में। तो भाई ये परपेंडिकुलर ये बेस, तो क्या लगेगा टेन सिक्सटी। परपेंडिकुलर क्या है आर क्यू, बेस क्या है पी क्यू, ये कितना है रूट थ्री, आर क्यू कितना है एच, ये कितना है एक्स, भाई एक्स इधर आएगा root three x, equation number first. अब इन ट्रायंगल बड़े वाले में आ जाओ पी एस टी, ठीक है, अभी भी ये परपेंडिकुलर ये base, ten thirty perpendicular T S base P S one upon root three T S H P S eighty minus x, वहां जाएगा एट्टी माइनस एक्स और ये आएगा रूट थ्री एच। हाँ भाई एक्स की जगह पे, एक्स की एच की जगह पे क्या पुट कर सकता हूं, हाँ भाई 80 माइनस एक्स रूट थ्री, h की जगह पे क्या पुट कर सकता हूं, root three x, 80 minus x, root three root three, three x, minus का x वहां जाके प्लस का, तो 80 और ये फोर एक्स कैंसिल आउट 20, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 20 मीटर। तो मतलब भाई एक, एक जगह से तो 20 मीटर है और दूसरी जगह से कितना होगा, 60 मीटर, ठीक है, दूसरी है ना, एंड फ्रॉम सेकंड पोल, दूसरे खंबे से, दूसरे खंबे से दूरी क्या होगी, 80 माइनस एक्स मतलब 80 माइनस 20 बराबर 60 मीटर, ठीक है। अब निकाल लो height of pole, now root three x बराबर एच, एच एक्स की वैल्यू 20, तो एच बराबर क्या आ गया, 20 रूट थ्री मीटर, यानी हाइट ऑफ पोल्स, दोनों, दोनों पोल्स की ऊंचाई जो आएगी भाई, हाइट आएगी वो 20 रूट थ्री मीटर आएगी, ठीक है बच्चों। चलो फटाफट नोट कर लो इसे, नोट करो इसको, फिर अगला क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है। अगला देखो, नेक्स्ट इलेवेंथ आप खुद कर सकते हो, ट्वेल्थ कराता हूं, ट्वेल्थ अच्छा क्वेश्चन है, ट्वेल्थ देखो। हाँ भाई, from the top of the 7 metre high building the angle of elevation of the top of the cable tower is 60 degree and the angle of depression of its foot is 45 degree, determine the height of tower. ठीक है जी भाई, एक 7 मीटर की बिल्डिंग है और इसके सामने एक टावर खड़ा है, इसके सामने क्या है, एक टावर खड़ा है। मान लीजिए यहां पे पी पॉइंट पे एक बंदा है जिसने टावर के टॉप को देखा, ठीक है, तो भाई जितनी दूरी ये होगी उतनी ही दूरी ये होगी, हाँ कि ना? अरे भाई अगर मैं मान लीजिए मैं ऐसे खड़ा हूं, ऐसे आपके कैमरे के सामने, ठीक है, और अगर मैं कैमरे के सामने ऐसे खड़ा हूं तो हॉरिजॉन्टली बिल्कुल ऐसे क्षितिज में क्या होगा कि जितना मेरे आंख से इतनी दूरी होगी उतनी ही मेरे पैर से भी नीचे से दूरी होगी। क्यों? क्योंकि हॉरिजॉन्टली बिल्कुल दोनों क्या चलेंगे, पैरेलल, तो यानी कि ये पैरेलल हो गए, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो जब ये इतना साथ है तो इतना भी क्या होगा, 7 मीटर। भाई देखो टावर को 7 मीटर तो हमने कवर कर लिया, अब बच क्या गया, अब जो बच गया उसको एच मान लो, एच मीटर, ठीक है। और टावर और बिल्डिंग के बीच के जो दूरी है उसे एक्स मीटर मान लो, तो ये भी एक्स मीटर हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल उसने कहा जब बिल्डिंग के टॉप से, बिल्डिंग के टॉप से जब टावर का टॉप देखा तो 60 डिग्री लगा एंगल, कितना है, 60 डिग्री एंगल।
और जब टावर के टॉप से, टावर के टॉप से जब नीचे देखा, यानी कि टावर के बॉटम को देखा, भाई देखो बिल्डिंग के टॉप से टावर के टॉप को देखा 60 डिग्री, बिल्डिंग के टॉप से टावर के बॉटम को देखा तो 45 डिग्री। अब जरा ध्यान से देखना, अगर मान लीजिए ये ये पेन मैंने अपने आंख के सामने लगाया, अब मुझे इससे ऊपर कुछ देखना है तो क्या करना पड़ेगा, आंख ऊपर उठानी पड़ेगी। और अगर इससे नीचे कुछ देखना है तो क्या करना पड़ेगा, आंख नीचे उठा करनी पड़ेगी। तो it means जब ऊपर देखना था तो ऊपर उठाया और नीचे उठानी, जब नीचे देखना था तो हमने अपनी आंख को नीचे किया 45 डिग्री। अब देखो ये है पैरेलल लाइन, और आपको अच्छे से पता है पैरेलल लाइन को जब ट्रांसवर्स लाइन काटती है तो उनके अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर होते हैं, होते हैं कि नहीं? हाँ भाई, अल्टरनेट इंटीरियर हिंदी में अंत्य एकांतर कोण बराबर होते हैं, सही बात है। तो जब बच्चों ये 45 है तो ये भी 45 होगा, हाँ कि ना? बिल्कुल। नाम देना शुरू करो, P Q R R S और ये टी, बस गेम खत्म। शुरू करते हैं। Let the height of tower, तो टावर की हाइट अब क्या मान लोगे, एच प्लस में सात मीटर, क्योंकि एच ये सात हो चुका है कवर, ठीक है। मीनार माना मीनार की ऊंचाई, ठीक है। And the and the distance between building and tower, तो कितना मान लिया एक्स मीटर, तथा भवन और मीनार के बीच की दूरी। Now in triangle PTS, ये परपेंडिकुलर और ये बेस, ठीक है। तो हाँ भाई परपेंडिकुलर और बेस, तो क्या बन गया tan 45, परपेंडिकुलर कितना है पीटी, बेस कितना है टीएस, 1 7 एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 7 मीटर। अब बड़े ट्रायंगल में या ऊपर वाले में चले जाओ, इन ट्रायंगल किसमें पी क्यू आर, ये परपेंडिकुलर, भैया जब ये एक्स है तो ये भी एक्स ही होगा ना पूरा, और ये बेस, तो बस बात खत्म। Tan 60 perpendicular R Q, base P Q, ये रूट थ्री, आर क्यू क्या एच, पी क्यू क्या X, root three H, X की वैल्यू सात, सात वहां जाएगा, सेवन रूट थ्री बराबर एच, तो एच कितना आ गया सेवन रूट थ्री। लेकिन मेरे को खाली एच थोड़ी निकालना, मुझे तो हाइट ऑफ टावर निकालनी है ना। Height of tower, height of tower मतलब क्या बच्चों, मीनार की ऊंचाई, तो एच प्लस सात है, तो एच कितना है seven root three plus seven, seven common ले लो, root three plus one metre, तो इतनी हाइट है बच्चों टावर की, इतनी हाइट है टावर की, ठीक है। नोट करो, नोट करो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन कराता हूं मैं आपको।
चलिए ये कर लिया होगा। थर्टीन क्वेश्चन देखो, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन कह रहा है कि भाई आपके पास ना एक, यानी एक 75 मीटर ऊंचा एक लाइट हाउस है, 75 मीटर ऊंचा एक लाइट हाउस है और ये नदी है ऐसे, ठीक है, मैं सीधी लाइन खींच देता हूं, थोड़ा अजीब सा लगेगा, ठीक है। ये नदी है, नदी पे भाई एक नाव यहां पर है और एक नाव यहां पर है, ठीक है भाई। सबसे आगे वाली नाव को जब देख रहा है बंदा तो आंख के नीचे से 45 डिग्री का एंगल बना रहा है। कितने का बना रहा है? 45 का, नहीं नहीं 45 का नहीं, 30 का। क्या बना रहा है? 30 डिग्री का। तो जब ये 30 है तो ये भी 30 होगा भाई। फिर जब उसने दूसरी शिप को देखा तो भाई आंख के एंगल को और बढ़ाया और 45 डिग्री, ये बनाया 45 डिग्री पे, ये बनाया कितने पे? 45 डिग्री पे। ध्यान से देखना मैं क्या कह रहा हूं कि भाई देखो, अगर मुझे, अगर मुझे ज्यादा दूर देखना है तो एंगल कम मैं नीचे करूंगा, अगर मुझे बिल्कुल पास देखना है, अब अभी आप, आप खड़े हो जाओ कहीं, ठीक है, आप कोई दूर की चीज देखो तो आपको देखना अपना सर हल्का सा नीचे झुकाना पड़ेगा, लेकिन अब मैं कहूं अपने पैर को देखो तो आप ऐसे देख ही नहीं सकते, आपको पूरा ऐसे सर नीचे करोगे तब जाके आपको पैर दिखेगा। मतलब जब हम ऊपर से कोई चीज नीचे की तरफ देखते हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन करते हैं, अवनमन कोण करते हैं, तो दूर की चीज देखने के लिए कम एंगल और पास की चीज देखने के लिए ज्यादा एंगल। ये बात लॉजिक मैं शुरू से समझाता आ रहा हूं। तो दूर की चीज देखने के लिए छोटा एंगल, पास की चीज देखने के लिए बड़ा एंगल, ठीक है, इस तरीके से हो गया। तो कह रहा बताओ दोनों शिप के बीच की दूरी क्या है, दोनों शिप के बीच की दूरी क्या है, ठीक है भाई। तो जब ये मान लिया तो ये भी मान लो, ठीक है, इसे वाई मीटर मान लेना, नाम दे दो इसको, ठीक है, ओ ए बी और ये सी, ठीक है, ये डी ले लो यार, ओ पे ओ मत रखो, चलो ठीक है। चलो सबसे पहले let the distance between both ships, दोनों नाव के बीच की दूरी क्या मान ली, एक्स मीटर माना, दोनों नाव के बीच की दूरी x metre, and the distance between and the distance between light house and and second boat and second boat, तो क्या मान लिया y मीटर, ठीक है। तथा पहले नाव, सॉरी दूसरे नाव, दूसरे नाव और लाइट हाउस, लाइट हाउस बोले तो क्या, आ, हाँ लाइट हाउस ही बोलते हैं, लाइट हाउस के बीच की दूरी तो y metre. Now in triangle D A B, in triangle D A B, ठीक है, पहले छोटे ट्रायंगल में आएंगे, तो परपेंडिकुलर बेस तो tan 45, परपेंडिकुलर कितना है ए डी, बेस कितना है ए बी, तो ये 1, ये 75, ये वाई, वाई उधर चला गया 75 मीटर। हाँ भाई, तो सेकंड, सेकंड बोट और, अ, उसके लाइट हाउस के बीच की दूरी कितनी है 75 मीटर। Now इन ट्रायंगल किसमें, डी ए सी में, किसमें, डी ए सी में। चलो तो भाई अब इसको हटाओ, अब क्या बनेगा परपेंडिकुलर और ये पूरा बेस, तो भाई tan 30 परपेंडिकुलर क्या बन गया ए डी और बेस क्या बन गया ए सी, और tan 30 क्या होता है one upon root three A D, A D आपका 75, ए सी भाई ए सी आपका ए बी प्लस में बी सी से मिलके बना है, ए बी प्लस में बी सी, तो ए बी प्लस बी सी, तो one by root three seventy five A B, A B कितना वाई और ये एक्स उठा के वहां ले जाओ, वाई प्लस एक्स ये उठा के उधर ले जाओ रूट थ्री, भाई वाई की वैल्यू कितनी है 75 प्लस एक्स, तो 75 रूट थ्री प्लस का 75 वहां जाके माइनस हो जाएगा, इतने मीटर, 75 रूट थ्री माइनस 1 मीटर। कोई दिक्कत? तो इतनी डिस्टेंस है दोनों नाव के बीच की, इतनी डिस्टेंस है दोनों नाव के बीच की, ठीक है। नोट करो फटाफट, नोट करो, ठीक है, नोट कर लो जल्दी। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, अगली क्लास में चैप्टर खत्म और प्लस जो क्वेश्चन रह गए बच्चों ट्राई करना, जो ना हो कमेंट मेरे को फिर WHATS APP करना आप लोग, ठीक है, मैं वो भी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट क्वेश्चन करा देते हैं एक 14। वैसे तो इस टाइप का क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं लेकिन फिर भी बता देता हूं। कह रहा भाई एक 1.2 मीटर लंबी लड़की है, 1.2 मीटर लंबी लड़की है, ये एक लड़की है भाई, और एक गुब्बारा उड़ रहा है ऊपर, एक गुब्बारा उड़ रहा है ऊपर जो जमीन से 88, जमीन से 88.2 मीटर ऊपर उड़ रहा है, ठीक है भाई, ठीक। अब ये गुब्बारा उड़ते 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 यहां पर आ गया, अब भी 88.2 पे ही उड़ रहा है, मतलब इसके ना हाइट में कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन मुझे एक बात बताओ भाई, मानता हूं गुब्बारा 88.2 मीटर ऊपर उड़ रहा है, ये बात मैं मान गया, ये बात मैं मान गया, लेकिन एक बात बताओ, लेकिन एक बात बताओ कि भाई 88.2 में से 1.2 मीटर तो लड़की ने ही अपनी हाइट से ही कवर कर दिया। भाई 88.2 मीटर में से 1.2 मीटर तो हाइट उसने अपनी हाइट से ही कवर कर दी ना लड़की ने, तो देखने के लिए रह कितना गया? 87 मीटर, हाँ कि ना भाई? देखने के लिए कितना रह गया? 87 मीटर रह गया ना देखने के लिए तो अब, क्योंकि 1.2 मीटर तो हाइट से ही कवर कर दी। अब जब उसने उसको पहले उड़ते हुए देखा तो 60 डिग्री का एंगल बनाया, पहले उड़ते हुए देखा था, ठीक है। और फिर ये गुब्बारा उड़ते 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 कुछ डिस्टेंस कवर कर गया, और फिर जब इसने इसको दोबारा देखा तो भाई अब की बार इसने 30 डिग्री का एंगल बनाया, ठीक है। तो कह रहे बताओ, तो कह रहे बताओ कि उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, मतलब ये लेंथ निकालनी है, ये वाली लेंथ निकालनी है, ठीक है भाई, ये वाली लेंथ निकालनी है। चलो ठीक है, तो भाई हाइट भी मिल चुकी है। पहले इस लेंथ को मान लेते हैं एक्स मीटर और इस वाली लेंथ को मान लेते हैं वाई मीटर। तो लेट करेंगे, let the distance covered by cover covers by balloon, तो कितना वाई मीटर। माना गुब्बारे द्वारा तय की गई दूरी, तय की गई दूरी y metre, and the distance between and the distance between girl and first stage first stage of balloon, ठीक है भाई, x मीटर, तथा लड़की और तथा लड़की और गुब्बारे की पहली स्थिति की दूरी, पहली स्थिति की दूरी, ठीक है। Now height of balloon from ground 88.2 metre, जमीन से गुब्बारे की ऊंचाई, ठीक है ये, and the height of girl, height of girl 1.2 metre, लड़की की ऊंचाई, एक मिनट बच्चों, ठीक है, देख रहे हो, the remaining height of balloon from girl 88.2 minus 1.2 तो 87 मीटर, ठीक है, तथा गुब्बारे की शेष ऊंचाई लड़की से, लड़की से इतना। अब आ जाओ भाई, क्या बात ही खत्म। अब आएँगे पहले छोटे ट्रायंगल में, नाम दो भाई, A B C D E F G H, नाम सबको दे दो, लेकिन ट्रायंगल आएँगे A B C, in triangle A B C. बस भाई 60 डिग्री के हिसाब से चलेगा। ये रहा परपेंडिकुलर और ये रहा बेस, बस परपेंडिकुलर यानी कि टेन सिक्सटी, परपेंडिकुलर क्या है बी सी, बेस क्या है A B, root three, B C कितना है एटी सेवन, ए बी कितना है एक्स, एक्स वहां जाएगा रूट थ्री एक्स बराबर एटी सेवन, रूट थ्री मल्टीप्लाई कर रहा है इधर आके डिवाइड, आपको पता ही है rationalise. 87 root three, root three, root three, three cancel होएगा दो बारी में नौ बारी में, तो x बराबर आ गया 29 रूट थ्री मीटर। ये तो भैया आ गया x, लेकिन हमें y निकालना है क्योंकि डिस्टेंस कवर निकालना है। नाउ इन ट्रायंगल, अब किसमें जाएंगे ए डी ई में, ए डी ई में 10 भाई 30 के हिसाब से देखेंगे ये और बेस के हिसाब से देखेंगे ये, तो परपेंडिकुलर और बेस 10 30, परपेंडिकुलर डी ई और बेस ए से लेके डी तक, तो ये आएगा one upon root three D E. D E कितना है भाई, डी ई तो 87 हो गया अब, और ए डी, ए डी कितना हो गया एक्स प्लस वाई, मतलब कि A B plus B D, A B plus B D. हाँ भाई, तो one by root three eighty seven, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना एक्स और ये हो जाएगा वाई, उठा के वहां ले जाओ x plus y, root three उठा के वहां एट्टी सेवन रूट थ्री। हाँ भाई एक्स की वैल्यू कितनी है twenty nine root three plus y, eighty seven root three plus का उधर जाके minus eighty seven root three minus twenty nine root three. हाँ भाई तो कितना हो जाएगा 17 में से, अब देखो रूट थ्री अपनी जगह पे रूट थ्री रहेगा भाई, एट्टी सेवन में ट्वेंटी नाइन माइनस कर दो तो 17 में से 9 गए कितने बचेंगे भाई 8, और सात में 2 गएंगे 5, तो इतने मीटर 58 रूट थ्री मीटर कितना जाएगा 58 रूट थ्री मीटर का डिस्टेंस कवर किया किसने, बैलून ने, किसने, बैलून ने। ठीक है भाई, तो इसी के साथ आज हमारी क्लास यहीं खत्म होती है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, इसके आगे के क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, चलो बाय।